नमस्ते क्रिएटर्स और स्किल एजुकेटर्स, आज इस वीडियो में हम जानेंगे google ads के थ्रू किस तरीके से आप अपनी वीडियोस को बाकी सब जगह दिखा सकते हैं। जैसा आप परेशान हो जाते हैं या हम परेशान हो जाते हैं जब भी हम कोई वीडियो प्ले करते हैं और किसी का एक ऐड आ रहा होता है, कोई अपनी प्रोडक्ट सेल कर रहा होता है, कोई फरारी दिखा रहा होता है, कोई सर्विसेज कर रहा होता है, तो अलग अलग जोन पे लोग अलग अलग चीज़ें बताते हैं। बट हमें लगता है यार हमें भी करनी चाहिए, because इनको बार बार एड्स में देख के हम तो इनके बारे में जान चुके हैं। और कहीं ना कहीं कुछ आपने ऐसे सोशल मीडिया कॉन्टेंट क्रिएटर देखा होगा जिन्होंने ऑर्गेनिकली कभी कोई बेस नहीं बनाया, लेकिन उन्होंने एडवर्टीजमेंट इतनी करी कि उसको भारत के सभी कंटेंट क्रिएटर तो जान ही गए कि हाँ यार इस टाइप के कोई क्रिएटर आ चुका है इंडस्ट्री में। तो लोग काफ़ी आपके दिमाग में आता है कि यार हम भी अपनी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी करें। थ्री सिक्सटी मार्केटिंग का रूल ही है कि हर जगह को प्रोस्पेक्ट को पकड़ के चलो। तो आज जानेंगे कि google ads के थ्रू आप अपनी वीडियो में कैसे ऐड लगा सकते हैं, प्लेसमेंट ऐड कर सकते हैं, अगर आपका कोई कॉम्पिटिटर सेम काम कर रहा है तो उसके चैनल्स पर कैसे ऐड लगा सकते हैं। चलिए इस चीज़ों को देखते हैं। तो जैसा कि आप मेरा स्क्रीन देख पा रहे हैं, ये google ads की स्क्रीन है जहां पे बहुत सारे आइकन से आपको इतना ध्यान नहीं देना है। ऊपर एक प्लस का आइकन है या फिर क्रिएट कैंपेन का ऑप्शन हो सकता है। उस पर जब आप क्लिक करेंगे तो कैंपेन का ऑप्शन क्लिक होता है। जैसे आप कैंपेन के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपको बहुत सारे अलग अलग ऑब्जेक्टिव दिखना शुरू हो जाते हैं। मतलब कि जब भी आप ऐड चलाना चाहते हैं तो आपका ऑब्जेक्टिव क्लियर होना चाहिए कि क्या आपका ऑब्जेक्टिव सेल करना है, क्या आपका ऑब्जेक्टिव सिर्फ लीड लेके आना है, क्या आपका ऑब्जेक्टिव सिर्फ ट्रैफिक ड्रिवन करना है कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा ट्रैफिक जाए, या फिर कोई प्रोडक्ट को कंसिडर करते हैं। फिलहाल अभी इन्होंने ऑफ करा हुआ है और ये और अवेयरनेस और कंसिडर एप्लीकेशन है जिसको आप डाउनलोड कराना चाहते हैं, इंस्टॉल करवाना चाहते हैं, या फिर लोकल स्टोर जो आपका गूगल मैप पे आप जाते हैं ना, जब भी आप लिखेंगे गूगल गूगल मैप पे कि भाई नियर बाय फूड शॉप, तो आपको नीचे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे कि आप उसको प्रमोट करना चाहते हैं। और फिर भी गूगल कहता है कि अगर आपको इन सब के बाद भी कुछ समझ ना आ रहा हो तो आप एक कस्टम विदाउट एनी गोल आप खुद का अपना कैंपेन क्लियर कर सकते हैं। तो हर एक का अलग अलग है ट्रैफिक का। तो मैं आज लेके चलता हूँ, मुझे वीडियो ऐड चलाना है तो अवेयरनेस में या किसी भी, भी इसे create campaign without any goal, जब भी आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए सर्च इंजन के थ्रू कि भाई गूगल पे सर्च में आना है वैसा ऐड आप चाहते हैं, परफॉर्मेंस मैक्स चाहते हैं, डिस्प्ले ऐड आप चाहते हैं, शॉपिंग ऐड आप चाहते हैं, है ना, वीडियो ऐड चाहते हैं, एप्लीकेशन स्मार्ट या डिमांड गेन, जो नीचे साइड साइड में हमें आइकन्स रहते हैं जहां पे ऐड गूगल डिस्प्ले करता है। तो फिलहाल हमने कहा भैया हमें तो यूट्यूब ऐड चलवाना है, तो हमने वीडियोस पे क्लिक किया और वीडियोस पे क्लिक किया तो हमें वीडियोस व्यूज़ के अकॉर्डिंग चीज़ें आ गई। आपको नॉन नॉन स्किपेबल ऐड चलाना है, है ना, टारगेट फ्रीक्वेंसी चलानी है, एफिशिएंट रीड चलाना है, एड सीक्वेंस में चलाने हैं, दो बार दूसरी बार में जो ऐड आता है, अलग अलग तरीके हैं। तो फिलहाल हमने वीडियोस व्यूज़ पे लिया और इस पर कंटिन्यू कर दिया। जैसे आप कंटिन्यू कर देंगे तो मैं थोड़ा सा उल्टा किस्म का इंसान हूँ, मैं नीचे से लेके चलता हूँ, तो मैं सीधा नीचे पहुंचता हूँ और नीचे सबसे पहले आता है कि भैया जो भी वीडियोस आपको प्रमोट करनी है उसका यूआरएल डालो। तो फिर हमें लगता है कि चलो एक वीडियो जिस पे हमारे व्यूज़ नहीं है, जैसे थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि यार ये वीडियो बहुत ही अच्छी है और इस पे व्यूज़ नहीं है। जैसे बोधि स्कूल ऑफ योगा, जो कि जिनका महीने का रेवेन्यू 50 लाख से ऊपर है, जो classplus की एप्लीकेशन पे लोगों को कोर्सेज और योगा सिखाते हैं ऑनलाइन। तो हमने सोचा कि यार क्यों ना इनकी वीडियो पे, क्योंकि इस पे सिर्फ 5000 ही जो हैं वो व्यूज़ हैं, तो हमने कहा इस पे हमें टारगेट एड्स चलाने चाहिए उन लोगों पे जो इस टाइप का कंटेंट बना रहे हैं। तो मैंने सिर्फ नीचे गया, मैं सीधा कमांड we कर देता हूँ और आप देख सकते हैं यहाँ पे कि ये कह रहा है कि video longer than three minutes don't usually perform as well as short video. मतलब आपने देखा होगा कि जो ये लोग ऐड चलाते हैं वो पाँच सात सेकंड, क्योंकि स्किपेबल ऐड जो है वो छः सेकंड में खत्म हो जाती है। तो आपने देखा होगा वो लोग अपनी बात जो है वो छः सेकंड में आपको कहना चाहते हैं जिससे आप अट्रैक्ट हो पाए। अब इस जो वीडियो है मेरा, ये वीडियो कोई ऐड के माध्यम से नहीं बनाया गया था, ये ऑर्गेनिक रीच के माध्यम से बनाया गया था। तो जब भी कभी आप ऐसा चलाएं तो आप एक स्पेशली वीडियो बनाएं एड्स के लिए कि हाय एवरीवन, अगर आप चाहते हैं अपनी लाइफ को चेंज करना फिटनेस के थ्रू, तो मैं वो पर्सन हूं जो आपको सिखा सकता हूं। छह मिनट में हो गया, उसके लिए क्लिक करिए तो नीचे क्लिक का ऑप्शन आता ही है। ये वीडियोस आप बना के अनलिस्टेड कर दीजिए अपने यूट्यूब चैनल पर, उसका लिंक आप यहाँ पे पेस्ट कर देंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब देख रहे हैं यहाँ पे आपको दिखा भी रहा है साइड में प्रीव्यू कि भैया इसका प्रीव्यू जो है स्किपेबल एड में ऐसा दिखेगा, नॉन स्किपेबल में इन फीड वीडियो में ऐसा दिखेगा, नीचे जो इन फीड आता है, तो सब कुछ आपके सामने ये दिखाता है। ये इसका एक फॉर्मेट कैसा है, तो बहुत आसान है कि मोबाइल में देखेंगे तो ऐसा आएगा, है ना, अगर आप कंप्यूटर में देखेंगे ऐसा आएगा, टीवी में देखेंगे तो ऐसा आएगा, सब कुछ आपके सामने ये दिखाता है। तो यहाँ पे एक लाइक वीडियो का यूआरएल है, दोबारा हम डाल देते हैं। फिर कहता है कि भाई जो उसकी लॉन्ग हेडलाइन है वो आप क्या लिखना चाहते हैं, तो हमने योगा रिलेटेड है तो हम वो लिख देते हैं। फिर आपने थोड़ा उसके बारे में डिस्क्रिप्शन भी लिख दिया। अब नीचे आता है कि भाई आपका सीपीवी कॉस्ट पर व्यू कितना है। तो देखिए यूजुअली एक मार्केट में वैसे तो ये भी आपको टारगेटेड देता है कि कितना रखना चाहिए, बट आप स्टार्टिंग तीस पैसा, चालीस पैसा, पचास पैसा से कर सकते हैं और धीरे धीरे आप इसको इंप्रूव कर सकते हैं। तो फिलहाल मैंने इसको फिफ्टी पैसा रख दिया है। जैसे मैं फिफ्टी पैसा रख दूंगा और मैं चीज़ों का ऊपर की तरफ आऊँगा, जैसे मैं ऊपर आऊँगा तो यहाँ पे प्लेसमेंट आ जाता है। अब ये प्लेसमेंट बहुत आसान है कि आपको कहाँ कहाँ प्लेस करना है। तो इंटर पे क्लिक करेंगे, आप ब्राउज भी कर सकते हैं। आप आप इंटर पे क्लिक करेंगे और जो भी योगा रिलेटेड कंटेंट बनाते हैं तो मैं उनको ढूंढना चाहता हूँ भैया, जैसे योगा सीखिए, योगा इन इन टेन मिनट्स, क्योंकि जनरली लोग ऐसी वीडियोस बनाते हैं। तो योगा इन टेन मिनट्स, अब ये हिंदी है क्योंकि मेरा भारत वाला ऑडियंस है और वो भी नॉर्थ का, तो मैं टेन मिनट्स देख रहा हूँ। तो ये देखिए मुझे फिट ट्यूब हिंदी करके एक चैनल दिख गया जिसको मैं टारगेट करना चाहता हूँ।
दोस्तों हमारी
तो मैं इनका यू इनका यूज़र आईडी है, मैंने इसे करा कॉपी।
दोस्तों हमारी बॉडी दोस्तों हमारी बॉडी एक बहुत ही इंटेलिजेंट।
कॉपी करने के बाद सीधा मैं आ गया कहाँ पे, इधर, और ये देखिए मैं यहाँ पे प्लेस करूँगा और ऐड प्लेस कर दूंगा, साइड में आ जाएगा। आप देखेंगे फिट ट्यूब हिंदी आ गया। ऐसे आप मल्टीपल चैनल्स आप ऑलरेडी कि कहीं भी रख सकते हैं। जैसे मैंने कई चीज़ें अपनी कीप में रखी हुई हैं जो टारगेटेड कॉम्पिटिटर्स हैं। आप सीधा एक बार में सबका लिंक प्लेस करेंगे और ऐड कर देंगे, सारे यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। वो भी मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, मैंने बहुत सारे मोटिवेशनल चैनलों का लिंक यहाँ पे लिया हुआ था। मैंने किया कॉपी, मैं दोबारा आया, आपके सामने मैं दिखा रहा हूँ, मैंने किया पेस्ट और मैंने ऐड प्लेस कर दिया। आप देखेंगे सारे यहाँ पे आ गए।
जितने भी थे। तो मेरा कहने का मतलब है आप इजीली तरीके से, ऐसा नहीं कि हर बार आपको ढूंढना पड़ेगा, कभी आप बैठे तो आपने आज डिसाइड किया कि भैया आज मैं अपने कॉम्पिटिटर को ढूंढता हूँ, अपने एक्सेल सीट बना ली, संभाल के रखा हुआ है। तो ये ये वन टाइम एक आप कह लीजिए आपकी एक मेहनत है और जिससे आप अपने कॉम्पिटिटर को जान पाएंगे। और अब जो एड्स चलेंगे वो इन्हीं के चैनलों पे चलेंगे, मतलब जब भी कोई इनके चैनल पे जाएगा, क्लिक करेगा तो आपके एड्स यहाँ पे दिखेंगे और उसकी पूरी रिपोर्ट आपके सामने आएगी। उसके बाद जो है वो टॉपिक वाइज भी आप लगा सकते हैं, आप कौन कौन से टॉपिक रिलेटेड फाइनेंस है क्या है, तो वो सारी चीज़ें भी कर सकते हैं। बट जनरली लोग चैनल और उन चीज़ों से रिलेटेड काम करते हैं। कीवर्ड्स आप सेट कर सकते हैं, कौन कौन से कीवर्ड लोग सर्च करते हैं, भाई टेन मिनट्स योगा इन हिंदी, ये सब भी आप प्रॉपर यहाँ पे लिख सकते हैं। भाई जो जो आपको कीवर्ड लगता है कि लोग इस, इस कीवर्ड पे सर्च करते हैं, तो इसका एक टूल भी है यहीं पे कि भाई कीवर्ड रिसर्च का, तो उस टूल के माध्यम से आप योगा रिलेटेड काफी टूल्स फाइंड भी कर सकते हैं। फिर ये ऑडियंस सेगमेंट आता है, लोग यहाँ पे कैटेगरीज, मीडिया, एंटरटेनमेंट, बट मैं चाहता हूँ कि इन चीज़ों को कई लोग इग्नोर करते हैं क्योंकि उन्होंने गोल सेट कर लिया, मुझे प्लेसमेंट एड चलाना है। फिर एक आता है डेमोग्राफी। डेमोग्राफी में आप एज वाइज भी देख सकते हैं कि भाई जेंडर में फीमेल है, मेल लेना है, एज में आपको कौन से एज तक के लोगों को एड्स दिखाने हैं वो ले सकते हैं आप, है ना। तो पेरेंट्स में आप देख सकते हैं कि भाई आपको पेरेंट्स को ये वीडियो दिखानी है, नॉन पेरेंट्स को, तो यूजुअली योगा वो लोग करते हैं जो थोड़े पेरेंट्स हैं, है ना, जिनकी एज ज़्यादा है, तो आप उस जोन में ले सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है कि भाई उनकी हाउस होल्ड इनकम, आजकल गूगल के पास बहुत सारे डेटा हैं, तो इनकम क्या है, टॉप टेन परसेंट वालों को लेना है, इलेवन, तो आप सबको ले सकते हैं उस जोन में, क्योंकि आपको एरिया वाइज चलना है। फिर आपने एड ग्रुप का नाम रख दिया कि भाई ये ये ग्रुप एड ग्रुप क्या है। तीन चीजें होती हैं, सबसे पहले कैंपेन, फिर एड ग्रुप, फिर एड। लेकिन मैंने इसको नीचे से लिया कि बहुत आसान होता है समझना। एड्स लगा दिया, एड कैंपेन पे आया और ऊपर कैंपेन। तो हर एक का अपना अपना टारगेट है। जैसे जब आप एड कैंपेन में आ रहे हैं तो आपको एज ग्रुप वगैरह आ रहा है, कैंपेन में जाएंगे तो वहाँ पे बजट पूछेगा आपसे, तो बस इतना ही है और इसका कोई बहुत बड़ा रोल नहीं है। तो मैंने योगा वीडियोज़ लिख दिया अपने मन से। फिर मैं ऊपर की तरफ आया, ऊपर ये लैंग्वेज पूछ रहा है तो मैंने हिंदी इंग्लिश डाल दिया कि वो उन लोगों को दिखा जाए जो हिंदी और इंग्लिश दोनों में एक्सपर्ट है। मैंने इंडिया पूरा सेलेक्ट कर लिया, या फिर आप अपने अकॉर्डिंग लोकेशन भी यहाँ पे टारगेट कर सकते हैं। उसके बाद आता है कि भाई कब से लेके कब तक आपको ऐड दिखाना है, तो मैंने डिसाइड किया भैया मुझे चार दिन दिखाना है। ये पूछ रहा है कैंपेन में कितना बजट आप देना चाहते हैं, मैंने कहा हज़ार रुपये देना चाहता हूँ। तो ऑब्वियसली बात है हज़ार को आप चार दिन से डिवाइड करें तो दो सौ रुपये डेली का बजट आ गया। तो देखिए कितना आसान है। और कैंपेन का नाम क्या है, तो वही फिर से मैं योगा वीडियो लिख देता हूँ। अब मैं आपको ऑपोजिट उल्टा समझाता हूँ। कैंपेन का नाम क्या था, योगा वीडियोस। कितना पैसा लगाना चाहते हैं, हज़ार रुपये। कब से चालू करना चाहते हैं, चार दिन के लिए, तो दो, अगर आप हज़ार रुपये लगाएंगे चार दिन के लिए तो कहेगा आपसे दो हज़ार रुपये लगेगा। फिर वो पूछता है कि भैया नेटवर्क कौन कौन सा आप यूज़ करना चाहते हैं, तो you video partner of Google display, आप इसे हटा देंगे तो सिर्फ यूट्यूब पे ही आपका ऐड दिखेगा। तो मैं कई बार हटा देता हूँ क्योंकि मैं अदर प्लेटफॉर्म पे दिखाना नहीं चाहता। अब देखिए लोकल में आप इंडिया दिखाना चाहते हैं, लैंग्वेज सेलेक्ट हो गया, रिलेटेड हटा दिए, तो ये कैंपेन का नाम था, मतलब कैंपेन में चीज़ें चेंज होती हैं। अगला है एड ग्रुप में, एड ग्रुप में आपने क्या लिखा, डेमोग्राफी देखा, आपने डेमोग्राफी चुन लिया, आपने ऑडियंस सेगमेंट चुन लिया, आपने कीवर्ड्स चुन लिए, आपने प्लेसमेंट देख ली, और उसके बाद आप एड्स पे आ गए कि भैया ऐड क्या लगाना है, वीडियो का ऐड। हमने लिंक लगाया, टाइमिंग दिखाई, पाथ दिखाया, सब चीज़ क्लियर हो गई। हमने बजट भी सेट कर दिया कि भाई पर व्यू का कितना कॉस्ट आना चाहिए, जीरो पॉइंट पाँच पैसा हमने लगा दिया।
वैसे ही हमारे अकॉर्डिंग बता रहा है कि आपको कम से कम 0.84 लगाना चाहिए, आप लगा देना कई बार, लेकिन 0.5 से भी आप शुरू कर सकते हो। जब आप सब कुछ लगा दोगे तो साइड में पूरा एनालिटिक्स परफॉर्मेंस दिखाता है कि अगर आप इतना कुछ कर रहे हैं तो आपके व्यूज 2400 से लेके हज़ार रुपए में कुछ 6000 तक व्यूज आ जाएंगे टारगेटेड। कितना बढ़िया बात है यार, टारगेटेड लोगों को ऐड कर रहे हो आप, है ना। मतलब मान लीजिए कि आपका कॉम्पिटिटर पे जितने भी स्टूडेंट है वो आपके पहले वीडियोस देखे, ऐड देखेंगे, वो सर को बताएंगे अरे सर फलां ऐड चला रहा है, तो वो डरेगा आपसे, है ना। इंप्रेशन इतना दिखाएगा, एवरेज व्यूज ऐसा पड़ जाएगा, कुछ 40-45 पैसा कुछ एवरेज बता रहा है आपका लेके, बजट इतना स्पेंड होगा पूरा, यूनिक रिसर्च लाइक रीच जो है वो बासठ हज़ार तक जा सकती है। तो ये पूरा ऑडियंस आ गया। क्रिएट कैंपेन पे आप क्लिक कर देंगे और सर आपका कैंपेन जो है वो आपके सामने रेडी हो जाएगा। दोबारा से अगर आप देखें तो कैंपेन वाले जोन पे, तो यहाँ पे आपका एक पूरा ओवरव्यू ऑफ कैंपेनिंग पूरी दिखेगी। तो आप यहाँ पे साफ देखेंगे कि जो हमने एड्स चलाए योगा वीडियोस के चल रहे हैं, अब ये एलिजिबल भी हो चुके हैं और इस पे वीडियो सारी चल रही है। बाकी के और हमारे कैंपेन्स रहते हैं उन पे एड्स वगैरह हो रहे हैं। तो बहुत सिंपली तरीके से आप किसी भी अपने चीज़ों को एड्स कैंपेन के थ्रू आराम से एड्स लगा सकते हैं। और टारगेटेड ऑडियंस जो मैंने प्लेसमेंट सिखाया है, ये, ये वाला बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर एक को अपने टारगेटेड, अ, क्रिएटर पे लगाना होता है। तो आप मुझे कॉमेंट्स करके बताइएगा कि ये फीचर्स आपको जो मैंने बताया वो कैसा लगा। थैंक यू सो मच इस वीडियो के लिए।